मैंने केसी आप्दा को बहुत निकर से देखा हुआ है, हनुभव किया हुआ है 79 में, आज से 45 साल पहले की बात है गुजरात में, मोर्वी में एक अर्थन डैम था और भारी बादिश हुई और डैम पुरा नस्ट हो गया और आप पलतना करें तो डैम बहुत बड़ा था, मच्छू तो पूरा पानी और मोर्वी एक शहर है उसमें गुजगाया और दस दस बारा बारा फीट पानी था पूरे शहर में धाईजार से ज़्यादा लोग उसमें मृत्य हुई थी और वो भी मिट्टी का डैम था तो पूरी मिट्टी पूरे हर घर में उसको करीब 6 महिने वहां रहा था एक वोलेंटेर के रूप में उस समय में काम करता था और मैरे मड के बीच जो समझाय पता कैसी होती है उसमें किस प्रकार से बुसीबत जेलनी पड़ती है उसके बराबर मैंने इसको क्यों के वोलेंटेर के रूप में ने काम किया है तो मुझे पता है तो मैं भी अंदाज कर सकता हूँ कि जिस समय ये परिवार के परिवार मड में बह रहे होंगे तब कितनी बड़ी कठीन परिस्तिती रही होगी और उसमें भी जब कुछ लोग जान बचा करके निकले हैं उनको देख करके लग रहा है कि इस्वर ने कैसे उनकी खुर्पा की उनको बचा लिया है तो मैं इन परितिती के भली भाती अनुमान लगा सकता हूँ और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि देश और भारत सरकार कोई भी कसर नहीं छोड़ेगी